हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट Just For Code. दोस्तों आ गया हूं आप लोग के लिए एक और अमेजिंग वीडियो लेके ES6 JavaScript tutorial का, यानी कि इसी वाले प्लेलिस्ट में वीडियो जाएगा, आपको स्टेप बाय स्टेप जाके देखना है। इससे पहले हमने प्रॉमिस को पढ़ाया था और then और कैच ब्लॉक से हैंडल करना सिखाया था आपको। इस वीडियो में हम लोग उसी प्रॉमिस को ट्राई और कैच ब्लॉक से हैंडल करना सीखेंगे, यानी कि अगर हमें ट्राई और कैच ब्लॉक से प्रॉमिस को हैंडल करना हो तो वो कैसे करेंगे, इस वीडियो में आप लोग सीख जाएंगे। और कुछ और चीज़ें मैं आपको फंक्शनैलिटी समझाऊंगा जो कि बहुत ज़्यादा अमेजिंग है और बहुत ज़्यादा यूजफुल होगा आपके लिए। वो फंक्शनैलिटी मैं लास्ट में आपको बताऊंगा, ज़रूर उसको देखिए, बहुत ही काम का होने वाला है आपके लिए। और आपको पसंद आ जाए फंक्शनैलिटी तो ज़रूर हमारा चैनल सब्सक्राइब करके लाइक कर लीजिए दोस्तों, और शेयर करना ना भूलें और दूसरों को भी रिकमेंड करिए। ऐसी ऐसी जानकारी आपको यहाँ पर दी जा रही है, आप कहीं पर भी आपको ऐसी जानकारी नहीं मिलेगी। बहुत ज़्यादा नॉलेजफुल वीडियो होगा और एक एक वीडियो मेरा सारा नॉलेजफुल ही है। आप पूरा प्लेलिस्ट देखिए ना, पूरा देखिए, स्नेक गेमिंग है ना, ये देखिए नोड जेएस ट्यूटोरियल, इसको भी ज़रा ब्राउज करिए। और भी बहुत सारे project हैं, ये देखिए चैट जीपीटी मैंने बनाया है, ये project है आपका, ठीक है, ये आपका पोर्टफोलियो। तो इस पर बात नहीं करेंगे, आपको देखना है, नीचे जाके स्क्रॉल करिए, प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में जाके देखा करिए, सब कुछ समझ में आएगा कि यहाँ पर क्या क्या है। इस वाले प्लेलिस्ट में वीडियो जाएगा, ट्राई और कैच से हैंडल करेंगे इस बार हम। प्रीवियस कोड जो है आपका उसी को ब्राउज करिए ज़रा, मैंने उसी को ब्राउज किया है। अगर मैं इसको रन करूँ तो आपको कुछ इस तरीके का यहाँ पर दिखेगा, यानी कि अगर हम इसको रन कर लें, कंट्रोल ओ करके ज़रा रन कर लीजिए, ओपन विद गूगल क्रोम कर लीजिए। ये देखिए मैंने यहाँ पर जो हमारा ES6 है इसको मैंने यहाँ से ओपन विद गूगल क्रोम किया। इससे क्या होगा, हमारा जो क्रोम है उसमें ओपन हो जाएगा, ठीक है। प्रॉमिस लिखा हुआ है, इसको मैं कट कर देता हूँ, पहले से खुला हुआ था। और हमारा जो रिजल्ट है वो कंसोल में दिख गया होगा, क्योंकि हमने प्रीवियस चैप्टर में then और कैसे हैंडल किया था। ये देखिए, तो हमने क्या किया था, पेज लोड होते ही काम किया था। हमें अब क्या करना है, देखिए मैं अगर यहाँ पर ईमेल गलत कर दूँ और रिलोड करूँ तो यहाँ पर रॉन्ग ईमेल मैसेज आएगा। हमें पेज लोड होते ही काम नहीं करना है, बल्कि हमें फॉर्म बनाना है। और यहाँ पर देखिए हमने स्टैटिक वैल्यू दिया था, अब हम फॉर्म के अंदर से डेटा भेजेंगे और उसको कंपेयर करेंगे। तो हमारा जो फंक्शन होगा ये वाला ऐसे ही रहेगा, इसमें कुछ भी मॉडिफाई नहीं करेंगे। लेकिन ये जो हम हैंडल कर रहे थे इसको हम ज़रा ट्राई और कैच ब्लॉक से हैंडल करना सीखते हैं। लेकिन हम एक फॉर्म बना लेंगे, यानी कि फॉर्म बनाएंगे और उसका डेटा लेंगे, ठीक है। तो यहाँ से फॉर्म बनाएंगे, उसका डेटा लेंगे। तो ज़रा आइए ऊपर की तरफ एक फॉर्म बना लीजिए। इस तरीके से मैंने फॉर्म बनाया, फॉर्म, उसके बाद आपको एक इनपुट फील्ड, इसमें प्लेस होल्डर लगा देंगे ईमेल, दो बार BR tag का यूज करेंगे, फिर से इनपुट फील्ड, प्लेस होल्डर लगा देंगे पासवर्ड, फिर से BR tag का यूज करेंगे और एक बटन बना देंगे सबमिट के नाम से। इस फॉर्म को सबसे पहले हम सेलेक्ट कर लेंगे। नीचे की तरफ आइए जरा, और यहाँ पर ये आपका देखिए, ये आपका फंक्शनैलिटी का कोड है, इसमें कुछ नहीं करेंगे, ये आपका प्रॉमिस बना हुआ है। तो एज it is आपको प्रीवियस चैप्टर में जो बनाया गया था वैसे ही बनाना है, कुछ भी नहीं करना है इसमें, ठीक है। यहाँ पर क्या करेंगे हम, लेट फॉर्म, यानी कि जो फॉर्म है उसको सेलेक्ट करेंगे। तो डॉक्यूमेंट का यूज करिए जरा, यानी कि डॉक्यूमेंट डॉट क्वेरी सिलेक्टर का यूज करेंगे इस तरीके से, और जो फॉर्म है हमारा उसको हम सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने फॉर्म लिख दिया, इस तरीके से हमारा फॉर्म सेलेक्ट हो जाएगा। इसके अंदर से यानी कि जो फॉर्म है इसके अंदर से हम इनपुट फील्ड को भी सेलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर क्वेरी सिलेक्टर ऑल का यूज करेंगे और जो इनपुट होगा उसको भी रीड कर लेंगे। जरा इनपुट फील्ड को रीड कर लीजिए और यहाँ पर फॉर्म को सेलेक्ट कर लीजिए, यानी कि फॉर्म के अंदर से इनपुट फील्ड आना चाहिए।
ठीक है। तो ये जो क्वेरी सेलेक्टर ऑल यूज किया, सेलेक्टर यूज किया गया, ये इस वाले प्लेलिस्ट में कहीं पर भी आपको नहीं दिखेगा कि मैंने इसको पढ़ाया है। ये ओल्ड javascript आपको आनी चाहिए, यानी कि आपको ये सारी चीज़ें करनी आनी चाहिए। अगर नहीं आता है तो आप जो है मेरे यूट्यूब चैनल पढ़ाया गया है उसको पढ़िए, या तो आप मेरा जो है प्रीमियम क्लास लीजिए, वहाँ पर मैंने बहुत अच्छे से सब कुछ पढ़ाया है। देखिए फॉर्म यहाँ पर है, यहाँ पर ऑल इनपुट कर देता हूँ मैं, यानी कि सभी इनपुट फील्ड को मैंने इसमें रीड कर लिया। जो फॉर्म है उसी में ऑन सबमिट लगाऊंगा। तो फॉर्म में मैंने क्या किया, डॉट ऑन सबमिट इवेंट को इस तरह से डिफाइन किया और यहाँ पर मैं एक कॉल बैक दूंगा। तो आप चाहें तो एरो फंक्शन का कॉल बैक दीजिए या आप फंक्शन कीवर्ड के साथ कॉल बैक दीजिए। तो ES6 का ट्यूटोरियल है, इसलिए हम एरो फंक्शन का कॉल बैक देंगे इस तरीके से। इस तरीके से मैंने कॉल बैक दिया। सबसे पहले इवेंट को मैंने रिसीव किया है तो e.prevent default लगा दूंगा, ताकि जो है हमारा पेज जो है वो दूसरे पेज का रिक्वेस्ट ना करे, हमें रिस्पॉन्स इसी पेज में मिलना चाहिए। एक बार टेस्टिंग जरूर कर लेंगे अलर्ट लगा के कि अलर्ट हो रहा है कि नहीं हो रहा है, है ना। यहाँ पर आके रिलोड करिए जरा इस तरीके से। ओहो, कंट्रोल जेड, मैंने रिलोड किया और कुछ और खुल गया दोस्तों। मुझे फिर से इस पेज को ओपन करना होगा, तो जरा मैं फिर से जाता हूँ और यहाँ से मैं कंट्रोल ओ कर लेता हूँ, ओपन विद गूगल क्रोम कर लूँगा, यानी कि जो ES6 है हमारा ये, इसको मैं राइट क्लिक करूँगा और ओपन विद गूगल क्रोम कर लूँगा इस तरीके से, ठीक है। ये रहा। और यहाँ पर आके देखिए सबमिट पे क्लिक करेंगे अलर्ट हो जाएगा। इस तरीके से अलर्ट हो गया। हमें इसका यानी कि इसका वैल्यू और इसका वैल्यू निकाल लेना है, एक वेरिएबल में रख लेंगे इसका वैल्यू निकाल के। तो यहाँ पर आइए जरा, लेट ईमेल के नाम से मैंने वेरिएबल बनाया और यहाँ पर क्या करूँगा, ऑल इनपुट कैच करूँगा और इसका जीरो इंडेक्स यूज करूँगा, डॉट वैल्यू निकाल लूँगा तो इसका वैल्यू निकल जाएगा। इसी तरीके से लेट पासवर्ड, इस तरीके से मैंने एक वेरिएबल बनाया और यहाँ पर क्या करूँगा मैं ऑल इनपुट का 1 इंडेक्स यूज करूँगा और इसका मैं पासवर्ड का वैल्यू निकाल लूँगा, ठीक है। यहाँ पर मैंने वैल्यू निकाल लिया। आप चाहें तो यहाँ पर मैंने वैल्यू निकाला, आप चाहें तो अभी आपको क्या करना है, ये जो ईमेल और जो पासवर्ड है इस वाले फंक्शन को देना है, डेमो नाम का जो फंक्शन है इसको देना है, ठीक है। तो हमें ट्राई और कैच ब्लॉक से हैंडल करना है, इसलिए मैं डायरेक्ट ट्राई यूज़ करूंगा इस तरीके से। मैंने ट्राई यहाँ पर लिखा, आप चाहें तो then और कैच ब्लॉक से भी हैंडल कर सकते हैं, मैंने प्रीवियस में आपको बताया था। तो then और क्लास से कैसे, then और कैच से कैसे हैंडल करना वो भी जरा देखिए। लॉगिन फंक्शन को कॉल करेंगे, यानी कि सॉरी डेमो फंक्शन है, मैं लॉगिन कॉल कर रहा हूँ, डेमो वाला जो फंक्शन इसको कॉल कर लीजिए जरा। और यहाँ पर हम पासवर्ड भेज देंगे। पहले ईमेल आपको भेजना है, यानी कि ईमेल पहले रिसीव किया, ईमेल भेज देंगे, उसके बाद पासवर्ड भेज देंगे, यानी कि जो इनपुट फील्ड का डेटा है। उसके बाद क्या करेंगे, then इसे डिफाइन करेंगे और यहाँ पर हम रिस्पॉन्स को रिसीव करेंगे, सक्सेस वाला जो रिस्पॉन्स होगा। इस तरीके से मैंने पैरामीटर दिया और यहाँ पर कॉल बैक दूंगा। console.log में मैं सक्सेस को यहाँ पर प्रिंट कर देता हूँ, यानी कि जो हमारा सक्सेस आएगा उसको मैंने प्रिंट कर दिया। कंट्रोल जेड, यानी कि जो सक्सेस आ रहा है उसको मैं, सॉरी यार क्या हो रहा है, ये जो सक्सेस आ रहा है इसको मैंने यहाँ पर प्रिंट कर दिया, ठीक है। टर्मिनेट करूंगा, जो भी एरर का रिस्पॉन्स आएगा वो कैच में यहाँ पर हैंडल करेंगे। तो कैच यूज़ करिए, कैच ब्लॉक यूज करिए, एरर को रिसीव करिए, कॉल बैक दीजिए, console.log का यूज करिए इस तरीके से, और जो भी एरर आएगा उसको हम प्रिंट कर देंगे, यानी कि एरर, ठीक है। तो अभी हमने क्या किया है, इनपुट फील्ड से डेटा देंगे और वो मैच करेगा, यानी कि हमारा ये फंक्शन है वो पहले से जैसे बना था वैसे बनाना है। इनपुट फील्ड का डेटा हमने रिसीव किया, इस फंक्शन को कॉल करते समय हमने यहाँ से भेजा और वहाँ पर रिसीव हो जाएगा, यानी कि यहाँ से अगर आपने कुछ भी भेजा है तो यहाँ पर जाएगा और यहाँ पर ऑटोमेटिक आपने कोड कर रखा है वो चेक कर लेगा। रिलोड करिए जरा, मैंने रिलोड किया और यहाँ पर इंस्पेक्ट कर लेता हूँ। देखिए कंसोल में जाऊँगा, यहाँ पर मैंने डाला a@gmail.com और यहाँ से मैंने पासवर्ड डाला 12345। क्लियर सेंड पे क्लिक करूँगा, देखिए पासवर्ड not match आया। अगर मैं 12345 कर दूँ, सबमिट पे क्लिक करूँ, लॉगिन सक्सेस आ जाएगा। ये देखिए ना, अगर मैं ईमेल गलत कर दूँ और सबमिट पे क्लिक करूँ, ईमेल not match, इस तरीके का मैसेज आ रहा है। ये दोनों मैसेज ये पहले का है। अगर मैं ईमेल को सही कर दूँ और पासवर्ड भी सही कर दूँ तो लॉगिन सक्सेस हो जाएगा, ठीक है। तो ये तो हो गया then और कैच से हैंडल करना। लेकिन यही चीज़ अगर हमें ट्राई और CATCH ब्लॉक से हैंडल करना होता तो कैसे करते, उससे भी और ज़्यादा आसान है करना। यहाँ पर देखिए आपने then और कैच से हैंडल किया, इसको हटाइए ज़रा। आपको क्या करना है, इसको हटा देना है इस तरीके से। आपको ट्राई ब्लॉक को स्टार्ट करना है, यानी कि जो ट्राई का ब्लॉक है इसको इस से ट्राई लिखना है, इसका ब्लॉक बना लेना है। अब ट्राई अगर आपने यूज किया है तो कैच भी लिखना पड़ेगा, तो यहाँ पर भी कैच लिख दीजिए जरा। पहले ब्लॉक बना लेते हैं, इस सेक्शन में ब्लॉक बनाया, ठीक है, ट्राई और कैच का। यहाँ पर हमें सक्सेस का रिस्पॉन्स रिसीव करना है और यहाँ पर जो भी एरर का रिस्पॉन्स यानी कि जो रिजेक्ट हमें देगा वो यहाँ पर आएगा। तो सबसे पहले हम फंक्शन कॉल कर लेंगे, जो हमारा डेमो नाम का फंक्शन, इसको कॉल करिए और यहाँ से ईमेल भेज दीजिए, कॉमा देके पासवर्ड भेज दीजिए। इस तरीके से मैंने पासवर्ड और ईमेल भेजा, टर्मिनेट करेंगे और एक वेरिएबल में इसको स्टोर कर लेंगे। तो लेट मैंने रिस्पॉन्स के नाम से एक वेरिएबल बनाया और यहाँ पर क्या करूँगा, इसको मैंने स्टोर कर लिया। इसी रिस्पॉन्स को मुझे प्रिंट करना है, console.log करूँगा इस तरीके से और यहाँ पर रिस्पॉन्स को प्रिंट कर दूंगा। तो जो आपका रिजॉल्व देगा, यानी कि जो आपका रिजॉल्व देगा वो यहाँ पर आ जाएगा ट्राई के अंदर और कंसोल हो जाएगा। जो आपका रिजेक्ट देगा, एरर यहाँ पर रिसीव करेंगे, उसको यहाँ से console.log कर देंगे, यानी कि हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसको console.log और एरर को प्रिंट कर देंगे, ठीक है। तो ट्राई और कैच में क्या होता है, जब आप ट्राई और कैच से हैंडल करते हैं तो यहाँ पर आपका जो रिस्पॉन्स है, यानी कि यहाँ पर जो रिस्पॉन्स है वो थोड़ा सा टाइम लगेगा आने में। अगर अभी आपने प्रिंट किया, अभी आपने यहाँ पर प्रिंट किया, यहाँ पर मैंने क्या किया, इसको मैं यहाँ से ईमेल डाल देता हूँ, जरा रिलोड कर लूँगा। सबसे पहले ईमेल डालूंगा, उसके बाद मैंने पासवर्ड डाला इस तरीके से। तो अभी क्या आएगा, सबमिट पे क्लिक करेंगे, देखिए क्या है, प्रॉमिस रिटर्न कर रहा है, यानी कि सॉरी यहाँ पर पासवर्ड नहीं डालेंगे, यहाँ पर डालेंगे। तो कहीं पर डालिए, अभी तो ये आपको प्रॉमिस रिटर्न करेगा, ये प्रॉमिस रिटर्न कर रहा है और रिजेक्ट, ये देखिए रिजेक्टेड है ना, इस तरीके का मैसेज आ रहा है। तो यहाँ पर आपको प्रॉमिस अगर ये रिटर्न कर रहा है, इसका मतलब क्या हुआ, ट्राई और then और कैच से हैंडल करते तब तो ठीक था, लेकिन अगर आपने ट्राई और कैच ब्लॉक से इसको हैंडल किया है तो इसके पहले थोड़ी देर का वेट करना पड़ेगा, यानी कि यहाँ पर आपको अवेट कीवर्ड लगाना है इस तरीके से, यानी कि थोड़ी देर का यहाँ पर वेट करना है ताकि रिस्पॉन्स आ जाए, उसके बाद ये चले। रिस्पॉन्स नहीं आता है उससे पहले ये चल जाता है, इसकी वजह से क्या होता है, आपका जो है प्रॉमिस रिटर्न आ रहा है। इसलिए हमें रिस्पॉन्स चाहिए, यानी कि जो हमारा रिस्पॉन्स आ रहा है यहाँ से वो चाहिए, तो हम थोड़ी देर का वेट करेंगे। लेकिन जो फंक्शन आपका, जिस फंक्शन में आपने वेट कीवर्ड लगाया है, यानी कि अवेट कीवर्ड लगाया है, उस फंक्शन को आपको असिंक्रोनियसली एग्जीक्यूट करना होगा। असिंक्रोनियसली एग्जीक्यूट करने का मतलब ये हुआ दोस्तों, अभी तक जो आपका कोड है वो सिंक्रोनियसली चल रहा है, लेकिन इसको हमें असिंक्रोनियसली एग्जीक्यूट करना है, इसलिए क्या करेंगे, इस फंक्शन से पहले असिंक कीवर्ड यहाँ पर लगा देंगे। तो जहां पर भी आपने जिस फंक्शन के अंदर अवेट कीवर्ड लगाया है उस फंक्शन के से पहले आपको असिंक कीवर्ड लगाना होगा, तभी ये कोड आपका असिंक्रोनियसली एग्जीक्यूट करेगा, ठीक है।
अब जरा रिलोड करके टेस्टिंग करेंगे। यहाँ से मैंने रिलोड किया, कंट्रोल are press करूँगा और यहाँ पर मैंने Email डाला, यहाँ से मैंने पासवर्ड डाला इस तरीके से और सबमिट पे क्लिक करूँगा। देखिए क्या आया, लॉगिन सक्सेस। अगर मैं पासवर्ड गलत कर दूँ, यानी कि मैंने पासवर्ड गलत कर दिया, सबमिट पे क्लिक करूँगा, देखिए पासवर्ड not match. ठीक है, तो ये आपका ट्राई और कैच ब्लॉक से हैंडल हो गया। तो ट्राई और कैच ब्लॉक में आपको ट्राई के अंदर सक्सेस का रिस्पॉन्स रखना है, जो भी सक्सेस आएगा वो ट्राई के अंदर जाएगा और जो भी आपका कैच होगा वो एरर के अंदर जाएगा। तो सक्सेस में क्या जाएगा, यानी कि जो आपने रिजॉल्व के अंदर से रखा होगा, यानी कि देखिए रिजॉल्व से लॉगिन सक्सेस भेजा गया, रिजेक्ट से पासवर्ड not match भेजा गया, रिजेक्ट से Email not match भेजा गया। तो जो रिजेक्ट होगा वो कैच में चला जाएगा और जो आपका रिजॉल्व से आएगा वो ट्राई के अंदर ही रहेगा। एक अमेजिंग फंक्शनलिटी बताने वाला हूँ, थोड़ी देर का वेट करिए। ठीक है, देखिए जैसे मैंने Email गलत कर दिया तो अभी Email में से यानी कि रिजेक्ट आपका एग्जीक्यूट करेगा। यहाँ पर मैंने ये देखिए रिजेक्ट एग्जीक्यूट हुआ और Email not match, यानी कि ये वाला आपका रिस्पॉन्स एग्जीक्यूट किया। ठीक है, यहाँ पर अब हमें क्या करना है, एक फंक्शनलिटी बनाना है, यानी कि मल्टीपल Email को कैसे मैच करेंगे वो भी समझिए जरा। ऊपर की तरफ आइए, एक एरे बना लीजिए। तो मैंने यहाँ पर एक एरे बनाना है, कांस्टेंट बना लीजिए जरा इस तरीके से। यूजर डेटा के नाम से मैंने एक एरे बनाया। ये एरे ऑफ ऑब्जेक्ट होगा बेसिकली, इसमें मल्टीपल Email होंगे, इसी के अंदर से हम मैच करके यहाँ पर काम करने वाले हैं। तो Email के नाम से प्रॉपर्टी सेट करिए जरा, और Email में मैंने a@gmail.com set कर दिया। अभी हमने यहाँ पर मैच जो किया वो स्टैटिक है, अब हम डायनेमिक मैच करेंगे, यानी कि मल्टीपल Email को मैच करेंगे। कॉमा दीजिए, पासवर्ड के नाम से भी एक प्रॉपर्टी सेट कर लीजिए, और यहाँ पर जो पासवर्ड है 123 इस तरीके से मैंने रखा। इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, 3-4 Email रख लेता हूँ। यहाँ से मैंने कॉमा दिया, कंट्रोल भी करूँगा, फिर से कॉमा दूंगा और यहाँ पर मैंने कंट्रोल भी किया। Email में थोड़ा मॉडिफाई कर दूंगा, मैं यहाँ पर बी कर देता हूँ, पासवर्ड 1234 कर देता हूँ और यहाँ पर मैं सी कर देता हूँ। आप चाहें तो मल्टीपल Email दे के चेक कर सकते हो। 1 2 3 4 5 कर दूंगा पासवर्ड को। ठीक है, तो मैंने 3 ही दिया है, आप चाहें तो और ज़्यादा दे सकते हैं। ठीक है, एक ऑब्जेक्ट बनाया। अब इसके अंदर हमें मैच करके, यानी कि अभी तक हम स्टैटिक एक ही मैच करते थे, अब यहाँ से हम 3-4 लॉगिन करवाएंगे, यानी कि अगर कोई ए आ रहा है तो ए लॉगिन करे, बी आ रहा है तो बी लॉगिन करे, सी आ रहा है तो सी लॉगिन करे। ठीक है, तो ऐसी फंक्शनलिटी बनाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ये जो इसमें सर्च करना होगा, जो भी यहाँ से इनपुट किया जाएगा, यानी कि जो यहाँ से इनपुट किया जाएगा उसको हम इसमें सर्च करेंगे, अगर मैच करेगा तभी हम लॉगिन करने देंगे। तो ये जो आपने इफ और एल्स का कोड रखा है इसको हटा दीजिए थोड़ी देर के लिए। हमें सर्च करना है, तो यूजर डेटा के लिए आप क्या करेंगे, यूजर डेटा डॉट फाइंड, इस फंक्शन को अप्लाई करेंगे। फाइंड के अंदर कॉल बैक होता है, डेटा नाम का एक यहाँ पर पैरामीटर देंगे। डेटा में क्या आएगा, आपका पूरा ऑब्जेक्ट आ जाएगा, ये देखिए ना। और यहाँ पर हमारा कि जिससे मैच करना है, तो डेटा के अंदर से अगर आपको Email मैच करना है तो यहाँ पर लिखेंगे डेटा डॉट Email, इस तरह से लिख देंगे। यहाँ पर बेसिकली आएगा क्या, देख लेते हैं जरा, रिटर्न क्या आएगा। अगर आपने यहाँ पर कुछ भी नहीं लिखा है, देखिए मैं यहाँ पर डेटा को ही रिटर्न कर देता हूँ, यानी कि इसके सामने लिखता हूँ इस तरीके से डेटा, जो डेटा आ रहा है उसको मैंने यहाँ पर रिटर्न किया है।
टर्मिनेट यहाँ पर कर देंगे। और यहाँ पर मैंने क्या किया, एक वेरिएबल बना लिया जरा रिजल्ट के नाम से, मैंने रिजल्ट के नाम से वेरिएबल बनाया इस तरीके से। और यहाँ पर क्या करूँगा, जो रिजल्ट है उसको मैं रिजॉल्व के अंदर रख देता हूँ ताकि मुझे डायरेक्ट पता चल जाए। रिजॉल्व के अंदर मैंने इस तरीके से रिजल्ट को प्रिंट कर दिया। टर्मिनेट यहाँ पर करूँगा और रिलोड करके जरा टेस्टिंग करवाता हूँ। रिलोड किया मैंने, यहाँ से मैंने ईमेल डाला, ठीक है, और यहाँ पर सबमिट पे क्लिक करूँगा। देखिए पहला वाला जो ईमेल होगा वो आपका आ जाएगा, ठीक है। लेकिन हमें पहला वाला ईमेल नहीं चाहिए, हमें ईमेल मैच करके चाहिए, यानी कि यहाँ से जो ईमेल टाइप किया जाएगा वो जहाँ पर ईमेल मैच करे उसका डेटा चाहिए। क्या करेंगे, यहाँ पर आइए जरा, आपको डेटा के अंदर से, यानी कि इसमें ऑब्जेक्ट आ रहा है आपका, डेटा के अंदर से डॉट ईमेल को एक्सेस कर लीजिए, यानी कि जो ईमेल वाला प्रॉपर्टी है। तो डेटा डॉट ईमेल लिखने का मतलब क्या हुआ कि इनमें से आपने इसको एक्सेस किया, या तो इसको एक्सेस किया, या तो इसको एक्सेस किया। तो हम मैच करेंगे, यानी कि तीनों में मैच करेंगे। क्या मैच करेंगे, जो ईमेल आ रहा है, तो ईमेल जो आ रहा है वो इसके अंदर है, ईमेल वाले पैरामीटर के अंदर, इसको यहाँ पर डाल दीजिए जरा। तो जहाँ पर अब ईमेल मैच करेगा वहीं का डेटा निकलेगा और इसमें चला जाएगा। जरा टेस्ट करिए इसको। मैंने रिलोड किया और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, a@gmail.com लिखता हूँ। मैंने लिखा a@gmail.com। Submit पे क्लिक करेंगे, देखिए a@gmail.com का डेटा आया। अगर हम यहाँ पर b लिख दें, यानी कि b लिखें, सबमिट पे क्लिक करेंगे, देखिए b से रिलेटेड डेटा आएगा। यहाँ पर देखिए b से रिलेटेड डेटा आया। अगर हम यहाँ पर c लिख दें और सबमिट पे क्लिक करेंगे तो देखिए क्या आएगा, c से रिलेटेड आपका डेटा आया। ये देखिए c@gmail.com आया, ठीक है। लेकिन ऐसा कुछ लिखें जो कि है ही नहीं, ऐसा कुछ लिखें जो कि इसमें हमारे एरे के अंदर है ही नहीं। अब क्या आएगा, अनडिफाइंड आएगा। बस इसी का फायदा उठाएंगे और हम एग्जीक्यूट करेंगे। तो जब मैच करेगा तो अनडिफाइंड नहीं आएगा। बस आइए जरा और इसको हटाइए रिजॉल्व के अंदर से, और यहाँ पर चेक करिए जरा, यहाँ पर चेक कर लीजिए, if condition लगाइए यहाँ पर इस तरीके से, और यहाँ पर चेक कर लीजिए रिजल्ट, सॉरी रिजल्ट का यूज करेंगे, if result, result लिखिए जरा यहाँ पर। देखिए रिजल्ट मैंने लिखा is not equal to undefined. Undefined से आपको कंपेयर कर लेना है। अगर अनडिफाइंड के बराबर नहीं है, इसका मतलब क्या हुआ, ईमेल आपका मैच कर गया। तो यहाँ पर हम मैसेज देंगे जरा, रिजॉल्व के अंदर से मैसेज दीजिए। अभी ही यहाँ पर मैंने दे दिया ईमेल मैच, इस सेक्शन मैंने मैसेज दिया। टर्मिनेट यहाँ पर करेंगे, एल्स इसका क्या हो जाएगा, एल्स इसका क्या हो जाएगा, रॉन्ग ईमेल, यानी कि रिजेक्ट के अंदर रखेंगे उस चीज़ को हम, रिजेक्ट के अंदर रखिए और यहाँ पर लिख दिए जरा रॉन्ग ईमेल, इस तरीके से मैंने लिख दिया। टर्मिनेट यहाँ पर कर देंगे लास्ट में, यहाँ पर मैं एक्सक्लेमेशन का भी सिंबल दे देता हूँ। जरा आगे रिलोड करके टेस्टिंग करते हैं। मैंने ऐसा ईमेल डाला जो कि पहले से है, अभी मैंने यहाँ पर डाला, मैंने गलत ईमेल डाला, सबमिट पे क्लिक करूँगा, देखिए क्या होगा, रॉन्ग ईमेल आएगा। लेकिन अगर मैं सही ईमेल डाल दूँ, यानी कि a@ डाल दूँ, देखिए क्या आएगा, ईमेल मैच। देखिए आया ना, बी डालेंगे तो बी के लिए भी ईमेल मैच आएगा, लेकिन अभी पासवर्ड हमने मैच नहीं किया। अगर हम पासवर्ड कुछ भी डालेंगे तब भी हमारा ईमेल मैच ही आ जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से अगर आपने सी डाला है, यानी कि अगर आपने सी डाल दिया, इस तरीके से क्लिक करेंगे तो देखिए ईमेल मैच आ गया। तो हमें अभी पासवर्ड चेक करना है। यहाँ पर आइए जरा, आप पासवर्ड आप किसके अंदर से चेक करेंगे, जो रिजल्ट आ रहा है उसके अंदर से चेक करेंगे। तो यहाँ पर कंडीशन पास करिए जरा, if result dot password, result लिखेंगे यहाँ पर, control Z, if result dot password, इस तरीके से लिखेंगे dot password equals to equals to PWD, जो पासवर्ड आप इनपुट कर रहे हैं वो यहाँ पर आएगा, उससे मैच कर लिया। रिजल्ट के अंदर आपका ऑब्जेक्ट आ रहा है, इसके अंदर से मैंने पासवर्ड को एक्सेस किया है, इससे मैच कर लिया। अगर ये मैच कर गया तो यहाँ पर हम क्या देंगे, रिजॉल्व के अंदर रिजॉल्व डॉट रिजॉल्व को एज अ फंक्शन कॉल करेंगे और यहाँ पर लिख देंगे हम लॉगिन सक्सेस। इस मैंने लिख दिया, टर्मिनेट यहाँ पर करेंगे, यानी कि लॉगिन सक्सेस हो जाएगा तो टर्मिनेट करके, और इसका एल्स भी डिफाइन कर देंगे। एल्स में क्या हो जाएगा, इस तरीके से रिजेक्ट का यूज करेंगे इस तरीके से, और यहाँ पर लिख देंगे हम लॉगिन फेल्ड, या आप पासवर्ड not match लिखिए जरा, क्योंकि पासवर्ड आपका यहाँ पर गलत होगा, तो पासवर्ड not match इस तरीके से मैंने लिख दिया, टर्मिनेट यहाँ पर कर देंगे, एक्सक्लेमेशन का सिंबल दे देता हूँ, ठीक है। अभी देखिए क्या होगा, हम यहाँ पर आके जरा मैंने इसको कॉपी कर लिया, रिलोड करेंगे, यहाँ पर मैंने पेस्ट किया और यहाँ पर मैं पासवर्ड गलत डाल देता हूँ, यानी कि मैं पासवर्ड सही कर देता हूँ। सबमिट पे क्लिक करूँगा, देखिए क्या आया, लॉगिन सक्सेस। तो सी का जो यह है पासवर्ड वो सही है। अगर मैं ए के लिए इस पासवर्ड को यूज करूँ तो क्या आएगा, ये देखिए पासवर्ड not match, यानी कि आपका जो पासवर्ड है वो गलत बताया जा रहा है। पासवर्ड ए का क्या है, 123 है। सबमिट पे क्लिक करिए, देखिए लॉगिन सक्सेस हो गया। इसी तरीके से अगर आपने बी का यूज किया है, यानी कि यहाँ पर अगर आपने बी लिखा है इस तरीके से और सबमिट पे क्लिक करेंगे, देखिए पासवर्ड not match आएगा। अगर हम बी वाला पासवर्ड डाल दें 1234, ये देखिए लॉगिन सक्सेस। तो लॉगिन का प्रोग्राम आपका बन गया। यहाँ पर आपका अब आपका डायनेमिक डेटा नहीं रहा, यहाँ पर आपका डायनेमिक सॉरी आपका स्टैटिक डेटा नहीं रहा, आपने डायनेमिकली मैच किया है। तो बस यहाँ पर बढ़ाते जाइए, यानी कि जितना भी एम्प्लॉय का डेटा आपको मैच करना है यहाँ पर बढ़ाते जाइए और मैच कर लीजिए, लॉगिन सिस्टम आपका बन गया, ठीक है। तो ये बहुत ही आसान कोड था, अगर आपको इसमें दिक्कत हुआ जरूर पूछिए, आपकी हेल्प कर दी जाएगी। अगर आपने फाइंड और वो नहीं पढ़ा है, इससे पहले हमने पढ़ाया था आपको फाइंड और फाइंड इंडेक्स, ठीक है। तो वहाँ पर आपको बताया गया था कि जब आप फाइंड से कुछ भी रिटर्न करते हैं, यानी कि फाइंड आपको कैसे यूज करना है ये मैंने बताया था, उसको जरूर देख लेंगे तभी आपको ये समझ में आएगा, ठीक है। तो लॉगिन सिस्टम का प्रोग्राम बना और यहाँ पर अभी तक आप एक ही पासवर्ड और ईमेल को चेक करते थे, लेकिन अब आपने मल्टीपल कर दिया। अब यहाँ पर बस आप ऑब्जेक्ट बढ़ाते जाइए, जितना चेक करना है वो चेक हो जाएगा। I hope आपका क्लियर होगा, अगर नहीं क्लियर हुआ है जरूर पूछिए, आपकी हेल्प कर दिया जाएगी। अगर आपको अच्छा लगा जरूर कमेंट करिए। कमेंट नहीं करते हैं आप लोग, एक भी कमेंट नहीं आता दोस्तों, एक दो लोग हैं जो कमेंट करते हैं, बाकी कोई कमेंट नहीं करता है। तो आपसे रिकमेंड करूंगा, आपको मैं बोलूंगा कि जो है कमेंट जरूर करिए दोस्तों, ताकि मुझे मोटिवेशन मिले और भी ज़्यादा वीडियो आपके लिए ला सकूँ। Thanks for enjoying the education of just for code. See you soon.